फ्रेंड्स तो आज हम लोग सीखने वाले हैं let के बारे में। तो देखिए यहाँ पर let L E T let इसका प्रयोग तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, सेंटेंस जानते ही होंगे इससे रिलेटेड। तो आज हम इसके कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हैं कि एक ही वीडियो में इस इसके जितने भी कम कंसेप्ट होते हैं वो सारा का सारा क्लियर कर लिया जाए। तो सबसे पहले ये समझिए कि let एक वर्ब है, let एक वर्ब है, इसका मतलब होता है करने देना, कोई भी कार्य को करने देना। Let के तीन फॉर्म जो सब भी वर्ब के होते हैं, जैसे गो का गो, वेंट, गॉन, उसी तरह से let का तीन फॉर्म let, let, let ही होता है। और इसका अर्थ होता है करने देना, कोई भी कार्य को करने देना let कहलाता है। ठीक, इसको हम समझेंगे। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या है कि जिस सेंटेंस में let का प्रयोग होता है उसमें सब्जेक्ट कार्य नहीं करता बल्कि करने देता है। जिस सेंटेंस में let का प्रयोग होता है उस सेंटेंस का जो सब्जेक्ट होता है वो कार्य नहीं करता है बल्कि वो किसी को कार्य करने देता है। हम लोग समझेंगे इसमें। तो जैसे आपने थंबनेल पे देखा है कि इस एस्टेरॉयड को मैंने धरती पर गिरने नहीं दिया, तो ऐसे सेंटेंस को कैसे बनाएँगे वो हम लोग बाद में जानेंगे। इस, इस वीडियो में कहीं बना के उसको दिखाऊँगा। फिलहाल छोटे-छोटे सेंटेंस से शुरुआत करते हैं कि कैसे इस पर मैं इसको यूज में लिया जाता है। ओके, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि राकेश मुझे पढ़ने देता है, तो राकेश पढ़ने देता है मुझे, तो राकेश सब्जेक्ट है सेंटेंस का, लेकिन ये पढ़ने का काम राकेश नहीं कर रहा है। ओके, काम कौन कर रहा है? मुझे, मैं पढ़ पढ़ता हूँ, है ना, लेकिन राकेश मुझे पढ़ने दे रहा है, तो राकेश सब्जेक्ट है लेकिन काम नहीं कर रहा है। तो ऐसे सेंटेंस में ही हम let का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो let हमारा वर्ब फॉर्म होता है, हम जानते हैं। तो सब इसके भी वी फाइव होते हैं, वी फोर होते हैं, वी टू होते हैं, वी थ्री होते हैं और वी वन होते हैं। तो let का वी फाइव लेट्स होता है। हम जानते हैं कि राकेश के साथ वी फाइव लगता है, जैसे राकेश इट्स, राकेश गोज, उसी तरह से राकेश लेट्स, है ना। तो राकेश लेट्स मी रीड. और एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि जब भी let आएगा तो इसके जस्ट बाद ऑब्जेक्ट आएगा, फिर वी वन ही आएगा। यहाँ पर मैं ऑब्जेक्ट के बाद हमेशा वी वन ही आएगा let के साथ, बाकी हम कुछ नहीं डाल सकते हैं। ठीक है, तो जैसे नेक्स्ट सेंटेंस, तो इस क्या हो गया, राकेश लेट्स मी रीड, मतलब राकेश मुझे पढ़ने देता है। इसी तरह से ये सेंटेंस है, तुम उसे खेलने देते हो, तो तुम उसे खेलने देते हो, तो you let him play. अब यू के साथ वी वन लगता है, इसलिए यहाँ पर मैं वी वन let आया है। ठीक है, हिम ऑब्जेक्ट है और play, you let him play. ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट है, पापा मुझे जाने देते हैं, तो father lets me go, father lets me, lets लगाते हैं हम लोग, जैसे कहते हैं मुझे आने दो तो let me कम, मुझे जाने दो let me गो, मुझे खेलने दो तो let me play. इसी तरह से हम इसको बनाते हैं। जैसे नेक्स्ट सेंटेंस है, पापा ने मुझे जाने दिया, पापा ने मुझे जाने दिया। अब ये दिया पास्ट में हो गया, तो पास्ट में हम जानते हैं कि हम सिर्फ वी टू का प्रयोग करते हैं, तो let का वी टू भी let ही होता है, तो इसीलिए हमने यहाँ पर क्या लिखा, father let me go, let यहाँ पर मैं आया।
Let let V two है यहाँ पर मैं मी गो इसका मतलब क्या हो गया कि पापा ने मुझे जाने दिया। अगर यहाँ पे लेट्स होता तो जाने देते हैं। समझ में आ रही होगी होप। नेक्स्ट देखते हैं। चलिए तो ये कुछ और सेंटेंसेस है, इसको भी देख लेते हैं। जैसे है, वह मुझे जीने नहीं दे रहा है तो नहीं दे रहा, जैसे कि मैं पढ़ पढ़ रहा हूँ तो I am reading वह गा रही है तो शी is singing तो उसमें इज़ एम आर लगाते हैं, रहा है, रही है मैं। तो इसी तरह से वह नहीं दे रहा है, मुझे जीने नहीं दे रहा है तो ही is not पहले लगा देंगे, है ना? ही is not उसके बाद हमें let को लगाना है तो let का भी फोर आ जाएगा letting me live he is not letting me live वह मुझे जीने नहीं दे रहा है। इसी तरह से नेक्स्ट है, मैं तुम्हें मरने नहीं दूँगा तो मैं तुम्हें मरने नहीं दूँगा। फ्यूचर में गया गागेगी तो आई के साथ हम लोग शैल या विल का प्रयोग करते हैं तो फ्यूचर में spoken में खास करके विल का ही प्रयोग करते हैं तो मैं नहीं दूँगा तो I will not, है ना? क्या नहीं दूँगा? मरने नहीं दूँगा तो let you die, I will not let you die, इस तरह से बनाएँगे। नेक्स्ट है, मेरे तुम्हारे पिताजी ने मुझे वहाँ बैठने नहीं दिया, है ना? तो तुम्हारे पिताजी your father कहेंगे और पास्ट में है और निगेटिव भी है तो did not का प्रयोग करते हैं पास्ट में, तो your father did not let me sit there, let me sit there, तुम्हारे पिताजी ने मुझे वहाँ बैठने नहीं दिया, your father did not let me sit there, तो इस तरह से बनाते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है, वक्त ने मुझे इस बारे में सोचने ही नहीं दिया। तो बहुत अच्छा सेंटेंस है ये, आप जीवन में यूज कर सकते हैं इसको। बहुत सारे ऐसे सेंटेंस होंगे जो आप एक दूसरे को कहने के लिए सोचते होंगे, लेकिन इस टाइप के सेंटेंस को आप ट्रांसलेट नहीं कर पाते होंगे, तो कोई बात नहीं है, आज आप वो सभी चीज़ सीख जाएंगे। तो चलिए हम इसको देखते हैं, वक्त ने मुझे इस बारे में सोचने ही नहीं दिया, इसको क्या बनाते हैं, ठीक है। तो वक्त ने मुझे इसके बारे में सोचने ही नहीं दिया, क्या कहेंगे? Time did not let me think about it. कितना अच्छा है, time did not let me think about it. वक्त ने कुछ नहीं करने दिया ना, तो वक्त did not यानी कि टाइम did not, और सोचने ही नहीं दिया तो let me think about it, है ना। तो time did not let me think about it, इस तरह से हम इसको बनाते हैं। नेक्स्ट है, तुमने मुझे वहां अकेले क्यों नहीं जाने दिया। अब ये क्वेश्चन है, इस तरह के सेंटेंस में अगर क्वेश्चन भी रहे तो आप उसको भी बना सकते हैं। तो अब देखिए इसको क्या करेंगे, क्यों है तो क्यों को हम लोग कहते हैं वाई, तो why did you not let me go there alone, तुमने मुझे अकेले वहां जाने क्यों नहीं दिया। तो क्या कहेंगे, why did you not, इतना तक तो हम आराम से कर लेंगे। Let me गो, ये भी ठीक है। अब कहाँ नहीं जाने दिया, वहां, तो देयर कैसे, अलोन, तो why did you not let me go there alone, इस तरह से बनाते हैं हम इसको। नेक्स्ट सेंटेंस है, देखिए कितना बड़ा है, तुम्हार मुझे तुम्हारे भाई के बारे में सब कुछ तुम्हारे पिता को बताने दो। तो ये सेंटेंस बहुत सारे आप बना सकते हैं कि मुझे इसके बारे में उसे बताने दो, उसके बारे में उसे बताने दो, उसे कहने दो, बोलने दो, तो आप आराम से इसी पर में बना सकते हैं उसको। तो जैसे हम कहते हैं Let me tell your father, मुझे तुम्हारे पिता को बताने दो। Let me tell your father, क्या बताने दो? सब कुछ, everything. Let me tell your father everything, किसके बारे में? तुम्हारे भाई के बारे में, तो About your brother. तो इस तरह से हम इसको बना देते हैं, let me tell your father everything about your brother. तो कितना आसान है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस है हमारे सामने, मैं तुम्हें मेरे पापा के सामने सच नहीं बताने दे सकती। अब ये सेंटेंस देखिए कितना अच्छा है। आप भी ऐसे यूज कर सकते हैं जैसे कि मैं तुम्हें मंदिर के सामने शोरगुल नहीं करने दे सकता, मैं तुम्हें अपने घर के सामने धूम्रपान नहीं करने दे सकता। तो बहुत सारे ऐसे सेंटेंस आप खुद से बना सकते हैं इसको। तो अब जैसे है, मैं तुम्हें मेरे पापा के सामने सच नहीं बताने दे सकती, तो इसको क्या बनाएंगे देखते हैं। तो इससे पहले यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल का आइकन है उसको दबा दीजिए। तो चलिए हम देखते हैं इसको क्या है कि मैं तुम्हें तुम्हें मेरे पापा के सामने सच नहीं बताने दे सकती, तो इसको क्या बनाएंगे हम लोग, I can not let you speak the truth. Speak the truth का मतलब होता है सच बोलना। मैंने छोटे छोटे सेंटेंस आपको प्रैक्टिस कराए हैं और कुछ नहीं करने दे सकना, सकने के लिए कैन का प्रयोग करते हैं, तो I can not, है ना, let you speak the truth, कहाँ नहीं बोलने दे सकती? पापा के सामने, तो before my father. I can not let you speak the truth before my father. इस तरह से आप कह सकते हैं I can not let you dance here, I can not let you smoke in front of my house. बहुत सारे सेंटेंस आप खुद बना सकते हैं। अब एक ये लास्ट सेंटेंस जो हम लोग देखने वाले हैं, लास्ट सेंटेंस है जो मैं आपने थंबनेल पर देखा है, इस एस्टेरॉयड को मैंने धरती पर गिरने ही नहीं दिया। अब इसको क्या बनाएंगे हम लोग, I did not let this. अच्छा, इसको बनाने से पहले मैं आपको बताऊं, आप तो देख तो चुके ही हैं, आप में वो कॉन्फिडेंस खुद ही आ रहा होगा कि अब मैं इसको खुद ही बना लूंगा, है ना। तो जैसे क्या कहेंगे, I did not let this asteroid fall on the earth, I did not let this asteroid fall on the earth. So ये हो गया let का यूजेस था सारा आपने देखा, और होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा let का यूजेस, आप इसको जीवन में नहीं भूलें। और ये एस्टेरॉयड वाली जो कहानी है, धरती पर उनतीस अप्रैल को पत्थर गिरने वाली, तो ये नहीं गिरने वाला है, इसके लिए आपको चिंता नहीं करना है। अगर गिरना भी होगा तो सेवेंटी नाइन का इंतजार करेंगे, हो सकता है सेवेंटी नाइन में गिरे, लेकिन अभी नहीं गिरने वाला है। तब तक तो ये वीडियो ख़त्म करते हैं। Thanks, bye bye.